आपका सवाल, हमारा जवाब। हेलो दोस्तों, हम और हमारी टीम आप सभी के सवालों का जवाब देने की कोशिश कर रही है। आज के इस वीडियो में हम एक सवाल का जवाब जानेंगे ताकि जल्द से जल्द आपके सवाल का जवाब मिल जाए। सवाल, पास्चरीकरण क्या है? पास्चरीकरण किसे कहते हैं? अर्थात दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि सूक्ष्म जीव प्रत्येक जगह है और वह है हर सेकंड करोड़ों अपने जैसे सूक्ष्म जीवों को जन्म देते हैं। तो दोस्तों, जब हम दूध को गर्म करके रखते हैं तो उसमें सूक्ष्म जीव अपने प्रजनन का कार्य करने लगते हैं। परंतु दोस्तों, जब हम उसी दूध को सत्तर डिग्री सेल्सियस पर पंद्रह से तीस सेकंड गर्म करते हैं, फिर उसके तुरंत बाद बिना किसी देरी के ठंडा कर लेते हैं, तो हमारे दूध में प्रजनन करने वाले सूक्ष्म जीवों की वृद्धि रुक जाती है। इस प्रक्रिया को ही हम पास्चरीकरण कहते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम किताब के द्वारा दिए गए जवाब को भी देख लेते हैं। जवाब, दूध को सत्तर डिग्री सेल्सियस पर पंद्रह से तीस सेकंड के लिए गर्म करते हैं, फिर एकाएक ठंडा कर उसे भंडारण कर लेते हैं। ऐसा करने से सूक्ष्मजीवों की वृद्धि रुक जाती है। इस प्रक्रिया को पास्चरीकरण कहते। तो दोस्तों, अगर यह वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर अपना योगदान दें। धन्यवाद।